डी के तिवारी जो एनडीआरएफ के टीम के यहाँ पर इंचार्ज हैं, जिनके नेतृत्व में ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है।
गंगा और यमुना नदी में आई बाढ़ से जिले में कई स्थानों पर भयानक स्थिति उत्पन्न हो गई है, जिससे लोग अपने घरों को छोड़कर राहत शिविर में जाने को मजबूर हो गए हैं।
दो टीम है तो दो यहाँ पर आपको दिख रही होंगी मोटर बोट, जो आगे की बोट है वो बोट वही है जिसमें जिलाधिकारी हैं और शहर स्तरीय से जो बीजेपी के आला अधिकारी हैं वो ग्राउंड जीरो।
जिले में तैनात एनडीआरएफ की टीम लगातार राहत बचाव और राहत सामग्री वितरण के कार्य में लगी हुई है। शनिवार को 11 वाहिनी एनडीआरएफ के टीम कमांडर ब्रिजेश कुमार तिवारी ने बताया कि हमारी टीम हर संभव प्रयास कर रही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग जो बाढ़ में अपने घरों में फंसे हैं, उनको सुरक्षित स्थानों, राहत शिविरों तक पहुंचाया जाए। टीम लगातार बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में जाकर बता रही है कि अभी और दो तीन दिनों तक जिले में पानी बढ़ने की संभावना है, इसलिए लोग अपने घरों को छोड़कर राहत शिविरों, सुरक्षित स्थानों पर चले जाएं, जिसमें एनडीआरएफ की टीम हर तरह से आपकी मदद के लिए तैयार है। इसी क्रम में जिला प्रशासन से मिली सूचना के अनुसार एनडीआरएफ के team commander inspector Brijesh Kumar Tiwari और उनकी टीम तथा सिविल डिफेंस के साथ मिलकर जिले के चांदपुर सलोरी स्थान से छह लोगों का रेस्क्यू कर उनको सुरक्षित निकालकर राहत शिविर में भेजने का कार्य किया गया। उसके उपरांत योगेश कुमार मौर्य ने बाढ़ ग्रसित क्षेत्रों में एनडीआरएफ बोटों से बाढ़ राहत सामग्री वितरण का कार्य किया।